आपके लिए खूबसूरती क्या है या एक खूबसूरत चीज क्या है? आप बोलेंगे मैम खूबसूरत चीज तो खूबसूरत है, कुछ भी हो, कोई चीज हो, कोई इंसान हो। अगर मैं ये कहूं कि हर एक इंसान के लिए खूबसूरती का, खूबसूरत चीज का एक अलग मतलब होता है, तो आप क्या कहेंगे? फॉर एग्जाम्पल, एक भूखे इंसान के लिए खाना शायद एक खूबसूरत चीज हो सकती है, एक अनाथ बच्चे के लिए माँ-बाप शायद एक खूबसूरत चीज हो सकती है, राइट? एक प्यासे के लिए पानी शायद एक खूबसूरत चीज हो सकती है। यहां पर आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं एक पोम जिसका नाम है A thing of Beauty, जो लिखी है जॉन कीट्स ने। मजेदार कविता है, मजा आएगा। कीट्स साहब हमें सिंपल भाषा में ये बताएंगे कि खूबसूरत चीज की खूबसूरती समय के साथ बढ़ती जाती है, खत्म नहीं होती, कम नहीं होती, पर समय के साथ साथ जितना देखेंगे, जितना देखेंगे, जितना देखेंगे, उस खूबसूरती को जितना समझेंगे, जितना समझेंगे, जितना समझेंगे, उतनी बढ़ती जाएगी। जॉन कीट्स जी ने बोला कि मेरे लिए खूबसूरत चीज क्या है? ये नेचर है जो भगवान ने बनाया है। अब हमें इसे ढूंढना पड़ता है, ठीक है, होती हमारी आंखों के सामने है, हमें दिखाई नहीं देती बहुत सी बार। क्यों? क्योंकि चारों तरफ से नेगेटिविटी से हम लोग भरे हुए हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Bhumika Chauhan. आइए शुरू करते हैं A Thing of Beauty by John Keats. John Keats का जन्म हुआ था 1795 में और इनकी, अ, जो डेथ हुई थी वो हुई थी 1821 के अंदर। एक ब्रिटिश रोमांटिक पोएट थे। A thing of Beauty जो कविता ली गई है वो इनकी कविता एंडीमियन का एक अंश है, ठीक है। एंडीमियन कविता से ये वाली कविता ली गई है, छोटा सा पार्ट उसका लिया गया है। आइए शुरू करते हैं, आखिरकार कवि कहना क्या चाहते हैं। A thing of beauty is a joy forever. क्या कह रहे हैं वो? कि खूबसूरत चीज जो है ना वो ऐसी है जो आपको सदा के लिए खुशी प्रदान करेगी। फॉरएवर, हमेशा के लिए, जॉय, खुशी। जैसे उनके लिए खूबसूरत चीज नेचर है। आप पहाड़ों में कितनी बार भी चले जाओ उतनी बार मजा आता है, पेड़ की छाया के नीचे कितनी बार भी बैठ जाओ उतनी बार मजा आता है, बारिश में जितनी बार नहा लो उतनी बार मजा आता है। उसकी खूबसूरती, उसकी ठंडक, उसका प्यारापन कभी भी समय के साथ खत्म नहीं होता। यही बोल रहे हैं, it's beauty will never die, कभी नहीं खत्म होगी, कभी नहीं मरेगी उसकी खूबसूरती, खूबसूरत चीज की खूबसूरती। और ये खूबसूरत चीज जॉन कीट्स के लिए नेचर है जो भगवान ने हमारे लिए बनाकर भेजा है ताकि हम इस पृथ्वी पर जिंदा रह सके। बहुत मुश्किल है यहाँ पर जिंदा रहना, पर मरने का मन नहीं करता। क्यों? कुछ तो बात होगी, राइट? चलिए, सो कवि कहता है कि सुंदरता हमेशा के लिए रहती है, ऐसा नहीं है कि ये खत्म हो जाती है, मर जाती है, कुछ हो जाता है इसको। हाँ, आजकल हम हमारी पृथ्वी की खूबसूरती को खत्म करने में लगे हुए हैं और हो सकता है कि एक दिन ये बिल्कुल ही खत्म हो जाए, पर यहां पर कहने का मतलब है अगर हम उसे खत्म ना करें तो उसकी खूबसूरती कभी भी खत्म नहीं होगी। हमारी जो अपीयरेंस है, हमारी जो खूबसूरती है, वो समय के साथ बुढ़ापे तक आते आते ढल जाएगी, पर इसकी नहीं ढलेगी। पहाड़ों में जाके आज जैसा लग रहा है वैसे ही बुढ़ापे में भी लगेगा। चलिए, its loveliness increases, it will never pass into nothingness. इसका जो प्यारापन है, लवलीनेस मतलब इसका जो प्यारापन है वो बढ़ता ही है। किसके साथ? समय के साथ। It will never pass into nothingness. Pass into का मतलब टर्न इनटू, मतलब परिवर्तित नहीं होता। पास इनटू मतलब परिवर्तित हो जाना, ठीक है, तो टर्न इनटू। तो वो कहते हैं कभी भी इसका प्यारापन पास इनटू बदलता नहीं है, परिवर्तित नहीं होता है नथिंगनेस में। नथिंगनेस का क्या मतलब होगा? नथिंगनेस जिसकी कोई कीमत ना हो, ऐसा कभी भी नहीं होगा इसके प्यारेपन के साथ। किसके प्यारेपन के साथ? एक खूबसूरत चीज के खूबसूरती के साथ ऐसा कभी नहीं होगा कि उसका प्यारापन, उसकी खूबसूरती कभी ऐसी हो जाए जिसकी कोई कीमत ही ना हो, कोई वैल्यू ही ना हो, ऐसा कभी नहीं होगा। But will keep a bower quiet for us. लेकिन इसकी जगह क्या होगा? ये जो खूबसूरत चीज है ये क्या प्रदान करती है हमें? Bower, quiet for us. Bower मतलब यहां पर क्या है? जैसे पेड़ की जो ठंडी छांव होती है ना, वो पेड़ की ठंडी छांव, जब भी आप गर्मी में काम कर रहे हैं और उसके बाद आप पेड़ की ठंडी छांव में जाकर बैठो, कितना बढ़िया लगता है, मजा आ जाता है। तो वो सीधा सीधा बोल रहे हैं कि ये सुंदरता कभी धुंधली नहीं पड़ती, अपितु तो हमारे देखने के साथ साथ बढ़ती जाती है। इसका प्यारापन हमेशा हमारे देखने के साथ साथ बढ़ता जाएगा। ये क्या है? ये एक तरीके से हमारे लिए उस पेड़ की छांव की तरह है जो कड़ी मेहनत के बाद हमें सुकून प्रदान करती है। So a pleasant place in the shade under a tree. पता है ये क्या कर रहे हैं यहां पर? यहां पर खूबसूरत चीज की खूबसूरती या उसके प्यारेपन को तुलना के साथ बताया जा रहा है पेड़ की ठंडी छांव के, कि जैसे आप कड़ी मेहनत करने के बाद, धूप में तपने के बाद किसान जब पेड़ की ठंडी छांव के नीचे जाके बैठता है, या कोई भी इंसान जब पेड़ की ठंडी छांव के नीचे जाकर बैठता है और उस समय उसे जो सुकून महसूस होता है, वही सुकून क्या है? एक खूबसूरत चीज की खूबसूरती है। ये भगवान की दी हुई चीज है। तो कह रहे हैं वही सुकून हमें प्रदान करती है एक खूबसूरत चीज। जैसे हम बहुत प्यासे, हम एकदम से पानी पी लें, तो वो जो तृप्ति, वो जो सेटिस्फैक्शन फील होता है, वो खूबसूरती है। And a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. अब खूबसूरत चीज और हमें क्या प्रदान करती है? अच्छी नींद प्रदान करती है, सुकून भरी नींद प्रदान करती है। क्वाइट ब्रीदिंग मतलब रेस्टफुल, ठीक है, मतलब एकदम शांत, प्यारी, आरामदायक क्या प्रदान करती है? अच्छे सपनों से भरी हुई एक जो नींद है वो प्रदान करती है। आप सोचो, एक अच्छी सपनों से भरी हुई पूरी आरामदायक नींद का जो प्यारापन होता है वो ही एक खूबसूरत चीज का प्यारापन होता है। समझे, खूबसूरत चीज हमें वही प्रदान करती है, हमें शांति देती है, हमें सुकून देती है, है ना। हमें, हमें सोन, हम, हम, हम जो सोते हैं अच्छे सपनों के साथ, वो प्रदान करती है, right? So it is as pleasing and blissful as a fragrant, uh, fragrant clump of bushes. एक जो सुगंधित वाटिका को देखकर मन खुश होता है ना, वही एक खूबसूरत चीज है। And provides us restful sleep that is full of sweet dreams. और हमें एक आरामदायक नींद देती है जो बिल्कुल अच्छे सपनों से भरी हुई होती है। So quiet breathing as in restful sleep. Clear? Therefore on every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth. अब बोल रहे हैं इसीलिए एवरी मॉरो, हर सुबह या हर आने वाले कल, मॉरो मतलब आने वाला कल, are we wreathing a flowery band to bind us to the earth. हम क्या करते हैं? हम हर सुबह उठते हैं हमारी कुछ यादों के साथ, इन खूबसूरत चीजों के साथ, जैसे फूलों की एक माला बनाते हैं हम, वैसे ही इन सभी यादों की, इन सब अच्छे पलों की, इन सभी खूबसूरत चीजों के द्वारा प्रदान किए गए सुकून की एक माला बनाते हैं। और ये माला वो माला है जो हमें पृथ्वी से कहीं ना कहीं जोड़ कर रखती है। यही कारण है हमारे आसपास कितनी भी बुराइयां क्यों ना हो, हमारा इस पृथ्वी पर रहने का मन करता है, इस जीवन को जीने का मन करता है, right? So the poet says that we feel so blessed by the happiness. हमें इतना अच्छा फील होता है, इतना ब्लेस्ड फील होता है इस खुशी की वजह से, इस हैप्पीनेस की वजह से। We receive from a beautiful thing, जो हमें प्राप्त होती है एक खूबसूरत चीज से, that we wish to connect with the earth, कि हमारे अंदर इच्छा रहती है कि हम इस पृथ्वी से जुड़े रहें। Which that gifts us this beauty, वो पृथ्वी जो हमें ये खूबसूरती देती है एक तोहफे की तरह, by weaving a wreath of flowers representatives of natural beauty every day. हर रोज जो हम खूबसूरत चीजें देख रहे हैं, जो भी नेचुरल ब्यूटी हमारे आसपास देख रहे हैं, राइट, हर सुबह, हर रोज, तो ये उस एक माला की तरह हमें बांध कर रखती है। अब वो माला कुछ भी हो सकती है, हमारी खुशियों की माला हो सकती है, हमारी यादों की माला हो सकती है, ठीक है, हमारी अच्छी खूबसूरत चीज, अ, जो भी है आपके लिए, उसके जरिए आपको जो सुकून मिलता है उस सुकून की माला हो सकती है, किसी भी चीज की माला होती है, अलग-अलग इंटरप्रिटेशंस निकाल सकते हो आप। तो कहने का मतलब सिंपल एक यहां पर यह है कि हम हर सुबह क्या कर रहे हैं, एक माला बुन रहे हैं कहीं ना कहीं। ये जो खूबसूरत चीज हमें सुकून प्रदान कर रही है उसकी, ताकि हम इस पृथ्वी के ऊपर जीवित रह सके खुशी खुशी, इस प्यारेपन को एंजॉय कर सके खुशी खुशी। ठीक है, चलिए बाकी सभी वर्ड्स के मीनिंग मैंने लिखे भी हुए हैं। Morrow means next day, wreathing मतलब माना, माला गुथते हुए, बैंड मतलब एक माला, बाइंड मतलब अटैच। ठीक है, spite of despondence of the inhuman dearth of noble natures. अब कह रहे हैं किसके बावजूद, स्पाइट ऑफ के बावजूद, किसके बावजूद, डेस्पोंडेंस, डेस्पोंडेंस मतलब निराशा के बावजूद, द इनह्यूमन डर्थ, इनह्यूमन मतलब अगेंस्ट ह्यूमन वैल्यूज, अमानवीय, डर्थ मतलब कमी। अब बहुत सारी चीजों की कमी है, देखो dearth of noble natures, noble natures मतलब है उच्च या नेक क्वालिटी वाले लोगों की कमी है, अच्छे गुण वाले लोगों की जो कमी है। तो बोल रहे हैं किसके बावजूद, निराशा के बावजूद, ऑफ इनह्यूमन डर्थ, किस चीज की निराशा, किस चीज की निराशा, किस चीज की, ऑफ द इनह्यूमन, इनह्यूमन मतलब अमान्य, अमानवीय चीजें जो हमारे आसपास है, वो चीजें होने की निराशा। डर्थ ऑफ नोबल नेचर्स, कमी किसकी, अच्छे लोगों की, अच्छे गुणों की कमी होने के वजह से भी हम परेशान रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद ये खूबसूरत चीजें क्या करती हैं, हमें यहां पर रहने का साहस देती हैं। तो ये समझ में आया बात यहां पर क्या कहने चाह रहे हैं। सभी वर्ड्स के मीनिंग लिखे हुए हैं। स्पाइट ऑफ के बावजूद, निराशा, अमानवीय लोगों के आसपास होने की निराशा के बावजूद, कमी होने के बावजूद, नोबल नेचर्स की, अच्छे गुण के लोगों की कमी होने के बावजूद, ऑफ द ग्लूमी डेज, वो सभी उदासी भरे दिन होने के बावजूद, of all the unhealthy and over darkened ways, वो सभी गलत, अ, हमारे रास्ते होने के बावजूद, हमारे डिसीजंस होने के बावजूद, हमारे, अ, लाइफ हो सकता है एक गलत डायरेक्शन में जा रही हो उसके बावजूद, ठीक है, इन सभी बुरी चीजों के बावजूद भी एक क्या होता है, कोई एक खूबसूरत चीज ऐसी होगी जो आपको खुशी प्रदान कर देगी, बस वो आपको ढूंढनी पड़ती है, वो ये बोल रहे हैं। तो उनका सीधा सीधा कहना यह है, we may suffer from many ills, हो सकता है हमारी जिंदगी में बहुत दुख हो, बहुत तकलीफें हो, बहुत बुराइयां हो, लाइक डेस्पोंडेंस, जैसे कि निराशा, inhuman nature, lack of noble nature, despairing days and all the unhealthy evil ways, सारे बुरे रास्ते, बुरे काम, सब बुरी चीजें हो सकता है यहां पर हमारे पास हो। नोबल नेचर्स की कमी हो, अच्छे लोगों की हमारे आसपास कमी है, हमें लोग नीचे खींचने में लगे हुए हैं, हमें गिराने में लगे हुए हैं, उन सब चीजों की कमी होने के बावजूद, डिस्पेयरिंग डेज, उदासी भरे दिन होने के बावजूद, and all the unhealthy evil ways, वो सभी बुरे रास्ते, वो सभी बुरे तरीके जो हम अपना रहे हैं या कर रहे हैं, उन सभी चीजों के बावजूद, however some things of beauty give us comfort from these sorrows.
कोई चीज तो ऐसी होती है जो हमें कंफर्ट देती है, सुकून देती है, आराम देती है, राइट? चाहे वो माँ बाप का चेहरा ही क्यों ना हो, चाहे वो भगवान का मंदिर ही क्यों ना हो, चाहे वो सुकून से थोड़ी देर बाहर घूम के आना ही क्यों ना हो, चाहे वो थोड़ी देर कान में म्यूजिक लगा के सुनना ही क्यों ना हो, कुछ भी हो सकता है जिससे आप रिलैक्स हो जाते हैं। मेड फॉर आवर सर्चिंग, या मेड फॉर आवर सर्चिंग का मतलब क्या है बेटा जी? मेड फॉर आवर सर्चिंग का सीधा सीधा मतलब है हमें वो खूबसूरत चीज ढूंढनी पड़ती है। बोलते हैं ना, खूबसूरती देखने वाले की आंखों में होती है। किसी को उगता हुआ सूरज अच्छा लगता है, किसी को ढलता हुआ अच्छा लगता है, फर्क है ना। किसी के लिए उगता हुआ सूरज एक खूबसूरत चीज है, किसी के लिए ढलता हुआ एक खूबसूरत चीज है। आपको बस ढूंढनी है कि आपके लिए आपकी खूबसूरत चीज क्या है। Yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirit. साफ बोला है, इन सभी चीजों के बावजूद क्या होगा? कोई एक खूबसूरत चीज ऐसी होगी जो हमारे जीवन में से ये सभी दुख तकलीफों के जो घने काले बादल हैं ये खत्म कर देगी। सीधा सीधा बोला है, डार्क मतलब उदास, स्पिरिट्स मतलब इनर सोल, हमारी जो अंतरात्माएं हैं जो दुख से भरी हुई हैं, जिन पर काले घने बादल छाए हुए हैं, कहीं ना कहीं वो खूबसूरत चीज क्या करती है? मूव्स अवे, हटा देती है वो घने काले बादल हमारे अंधकार भरे अंतरात्माओं से, हमारी उदास अंतरात्माओं से वो घने काले बादल हटा देती है, मतलब हमें सुकून देती है। Such the sun, the moon, trees, old and young, sprouting a shady boon for simple sheep. Shady boon का मतलब क्या है? Boon मतलब ब्लेसिंग। ठीक है, तो कह रहे हैं जैसे अब ये लिस्ट है किसकी? ब्यूटीफुल चीजों की। आइए देखते हैं जॉन कीट्स किन किन चीजों को खूबसूरत बोल रहे हैं। Such the sun, the moon, trees, old and young. अब सब चीजें जैसे सूरज हो सकता है, चांद हो सकता है, है ना, कुछ भी हो सकते हैं, छोटे बड़े जवान बूढ़े पेड़ हो सकते हैं। Sprouting a shady boon for simple sheep, जो प्रदान कर रहे हैं क्या? छाया भेड़ों के लिए कि वो वहां पर आराम कर सके, सो सके, राइट? सो कुछ ऐसी सुंदर वस्तुएं हैं, सूर्य चंद्रमा तथा वे युवा व वृद्ध वृक्ष, जो इन सीधी सादी भेड़ों के लिए वरदान है, जो उनकी छाव में सोती हैं। खूबसूरत चीजों का वर्णन कर रहे हैं। एंड सच आर डैफोडिल्स, वैसे ही क्या है? डैफोडिल्स है। हरे भरे जंगल में बिखरी हुई प्राकृतिक सुंदरता का सम्मोहित कर देने वाला चित्रण करते हुए कहते हैं कि नरगिस के जो फूल होते हैं, डैफोडिल्स जो होते हैं, with the green world they live in, जो जंगलों में जहां वो रहते हैं, जहां वो उगते हैं, उनकी बात करते हुए कहते हैं प्रकृति की सुंदरता का चित्रण कर रहे हैं, वो पिक्चराइजेशन एक तरीके से कर रहे हैं वो यहां पर।
And clear rills that for themselves a cooling covert make against the hot season the mid forest break. And the clear rills, इनकी सुंदरता को यहाँ बहने वाली छोटी छोटी जलधाराएं प्रशंसा से निहारती है, ऐसा बोल रहे हैं। क्लियर रिल्स, साफ छोटी छोटी रिल्स मतलब जलधाराएं, रिल्स मतलब जलधाराएं। That for themselves a cooling covert make against the hot season the mid forest break. यही बोल रहे हैं कि इनकी सुंदरता को यहां बहने वाली ये जो जंगलों में डेफोडिल्स वगैरह हैं, इनकी सुंदरता को यहाँ पर जो छोटी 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 नदियां बह रही है ना, वो जहां से बह रही है ना, वो इसकी सुंदरता को निहारती हुई जा रही है, ऐसा बोल रहे हैं। तो ये एक पिक्चराइजेशन है, आपके दिमाग में एक इमेज बन जाएगी, देखना एक पिक्चर बन जाएगी जो ये बोल रहे हैं उन सभी चीजों की। ये जलधाराएं साफ शुद्ध पानी से परिपूर्ण है, क्लियर रिल्स बोला इसीलिए साफ और शुद्ध पानी है इनके अंदर, और यह जल प्राप्त कर झाड़ियों से झुरमुट भरे रहते हैं। अब देखो, against the hot season the mid forest break. Mid forest break मतलब आप देखेंगे जंगल का वो हिस्सा जहां पर बहुत ज्यादा घने, ठीक है, पेड़ पौधे वगैरह होते हैं, उस हिस्से की बात कर रहे हैं। और वो कहते हैं ये झुरमुट इसके बदले में इन जलधाराओं को ग्रीष्म ऋतु की गर्मी में ठंडी छांव प्रदान करते हैं। अब गर्मी है तो ये जो पेड़ों के झुरमुट हैं ये इन धाराओं को ठंडक प्रदान करते हैं। जहां पे पेड़ पौधे ज्यादा होते हैं वहां पे ठंडक ज्यादा होती है, राइट। सो जंगल के बीच में घनी ये जो झाड़ियां हैं, मिड फॉरेस्ट ब्रेक, जंगल के बीच में ये जो घनी झाड़ियां हैं, समझ में आ रहे हो, समझ रहे हो, वो एक मतलब पिक्चर बनाने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं। Rich with a sprinkling of fair musk rose. अब ये जो बिल्कुल घनी झाड़ियां जो है ना जंगल के बीच में, इनमें कौन से फूल उगे हुए हैं? कस्तूरी के फूल उगे हैं। कस्तूरी गुलाब के फूलों की सुगंध से धनी है। रिच मतलब धनी है। With a sprinkling of fair musk rose blooms. अब यहाँ पर बोल रहे हैं ना mid forest break, the mid forest break, जो जंगल के बीच का एरिया है जहां पर बहुत ज्यादा घने पेड़ पौधे हैं, वहां पर क्या है, कस्तूरी के जो फूल हैं उनकी जो खुशबू है वो चारों तरफ फैली हुई है, ठीक है, जो वहां प्रचुरता से खिल रहे हैं, मतलब बहुत भारी मात्रा में बहुत आ, सारे फूल आपको वहां पर देखने के लिए मिल सकते हैं। कुछ नहीं है और ये, ठीक है, आपसे अगर सवाल भी पूछा जाएगा एग्जाम में तो ये पूछेंगे कि कौन कौन सी ब्यूटीफुल चीजों का वर्णन उन्होंने किया है, तो आप बोल सकते हैं फेयर मस्क रोज के बारे में बता सकते हैं, आप क्लियर रिल्स के बारे में बता सकते हैं, sun, moon, trees, old and young बता सकते हैं, ये सब चीजें, डेफोडिल्स, क्लियर रिल्स, ठीक है। And such too is the grandeur of the domes. अब वो बोल रहे हैं ये बाकी की चीजें तो खूबसूरती प्रदान करती ही है हमें, पर इसके अलावा एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखो, मकबरे पर बने गुंबदों का वह वैभव जिसकी हम अपने शक्तिशाली मृत लोगों के लिए कल्पना करते हैं।
डूम मतलब मकबरे पर वो जो बने गुंबद होते हैं उन्हें डूम्स बोलते हैं। सो, उनकी शान and such too is the grandeur we have imagine for the mighty dead, जो हम कल्पना करते हैं हमारे किन के लिए, वो मृत लोग जो बहुत ज्यादा शक्तिशाली हुआ करते थे। और उनकी जब भी अगर आप अभी भी कहानियां सुनोगे तो भी आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कितनी बार भी कहानी सुन लो वही खुशी प्रदान होती है, वही जोश मिलता है हमें, राइट right? हमें हमारे देश के लिए कुछ करने की इच्छा जगती है, उसे भी खूबसूरत चीज बोला है उन्होंने। तो वो कह रहे केवल नेचर ही नहीं, कुछ भी हो सकता है। उन महान शक्तिशाली लोगों की वो कहानियां हो सकती हैं जिन्होंने देश के लिए बहुत कुछ किया, अपनी जान दे दी, सब कुछ समर्पित कर दिया, जिससे हमें जोश मिलता है कि हमें जीवन में जीवन में कुछ करना चाहिए। ठीक है। All lovely tales that we have heard और रेड, वो सभी प्यारी कहानियां जो हमने पढ़ी और सुनी है, प्रकृति की सुंदर वस्तुओं के समान ही सुंदर हैं। जितनी प्रकृति की वस्तुएं समान हैं उतनी ही वो कहानियां भी सुंदर हैं। मतलब जितनी प्रकृति की वस्तुएं सुंदर हैं उसी के समान ये कहानियां भी सुंदर हैं। और लास्ट आ जाता है an endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heaven's brink. अब वो कह रहे हैं ये जो प्रकृति है ना, क्या है ये, ये कैसे फव्वारे की तरह है, अमृत के फव्वारे की तरह है, जो हमें लगता है कि भगवान के पास से, स्वर्ग से सीधा यहां पर फैला हुआ है पृथ्वी पर। तो प्रकृति अनंत रूप से बहता एक फव्वारा है, अनंत रूप से बहता हुआ, इमॉर्टल, एंडलेस। इमॉर्टल मतलब क्या होता है? इमॉर्टल ड्रिंक क्या हो गया? अमृत हो गया। इमॉर्टल ड्रिंक क्या हो गया? जो आपको मरने ना दे, है ना। ऐसी ड्रिंक क्या होती है? अमृत ही होती है वो तो। तो प्रकृति अनंत रूप से बहता एक फव्वारा है, फाउंटेन फव्वारा, एंडलेस अनंत, इमॉर्टल ड्रिंक अमृत, pouring unto us from heaven's brink, जो हमें स्वर्ग के किनारे के से अमरता का पेय प्रदान करता है। किसका पेय प्रदान करता है? अमरता का। अर्थात हमें अंदर, हमारे अंदर, हमारी आत्मा के अंदर उड़ेलता है, जिससे हम अपने जीवन में प्रसन्नता का अनुभव करते हैं। पावरिंग ऑन अनटू अस, हमारे अंदर उड़ेलता है, मतलब वो खूबसूरत चीजें हमारे दिल के अंदर हमें सुकून देती हैं, जिसकी वजह से हम खुश फील करते हैं और इस लाइफ को जीना चाहते हैं। समझ में आया? पोर मतलब उड़ेलना, राइट? तो सीधी सी बात कही, प्रकृति अनंत रूप से एक बहता हुआ फव्वारा है, अनंत रूप से जो हमें स्वर्ग के किनारे से अमरता का प्रेय प्रदान करता है, क्योंकि भगवान ने तो बनाया ये प्रकृति, राइट? तो अर्थात हमें अंदर, हमारे अंदर उड़ेलता है, जिससे हम अपने जीवन में प्रसन्नता का अनुभव करते हैं।
और इस प्रकार हमारी कविता A Thing of Beauty यहाँ पर खत्म होती है। मैं आशा करती हूँ कविता आपको पसंद आई होगी। कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And I wish and I hope कि कमेंट सेक्शन के अंदर मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, आपको उन क्वेश्चंस के आंसर जरूर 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 करने हैं। जितने बच्चे उन क्वेश्चंस को आंसर करेंगे उतना ही अच्छा आप लोगों के लिए होगा। इसी कविता से संबंधित कुछ सवाल मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही देने वाली हूं, आप वहां पर उन क्वेश्चंस को जरूर अटेम्प्ट करेंगे। क्लियर है? चलिए, I wish आज की कविता आपको पसंद आई होगी, आज की पोम आपको पसंद आई होगी। Bye bye, take care, all the very best.